दोस्तों, भारत में ऐसे बहुत कम लोग होंगे जिन्होंने Parle-G बिस्किट के बारे में नहीं सुना होगा। Parle-G ही भारत का पहला बिस्किट है जो आज़ादी के बाद से ही भारतीयों की चाय का साथी बना हुआ है। पार्ले जब से बना तब से बच्चों से लेकर बड़ों के लिए खास बन गया और साथ ही साथ पार्ले से हम लोगों की तमाम यादें जुड़ी हुई हैं। Parle-G ही भारत का पहला बिस्किट है जो भारत में ही बना और भारत में रहने वाले आम लोगों के लिए ही बना। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं कि आखिर Parle-G कैसे बना देश का सबसे फेमस बिस्किट। हम बचपन से ही पार्ले बिस्किट खाते आ रहे हैं। हम क्या, हमारे मम्मी पापा भी इसी बिस्किट को खाकर बड़े हुए। समय के साथ बहुत कुछ बदल गया, नहीं बदला तो एक समय में दुनिया का सबसे मशहूर बिस्किट रहा Parle-G का पैकेट। हालांकि Parle-G ने उसके बाद कई सारे प्रोडक्ट मार्केट में उतारे, लेकिन उन्होंने ओरिजिनल पार्ले बिस्किट के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की। इस बिस्किट के साथ पिछली दो पीढ़ियों की यादें जुड़ी हुई हैं और आज भी इसकी पॉपुलैरिटी में कोई कमी नहीं आई है। और इस कंपनी का हमेशा से यह नारा रहा, जी जी का मतलब जीनियस, अर्थात प्रतिभाशाली। confectionery का यह ब्रांड भारत के बाजार पर आज राज करता है। कंपनी का बिस्किट का कुल बिजनेस सत्ताईस हजार करोड़ के आसपास है। दोस्तों, Parle-G बिस्किट का निर्माण एक से दो साल में नहीं हुआ, ये सालों, कई सालों का पुराना प्रोडक्ट है। Parle-G को बनाने में, इस मुहिम में भारत देश की आज़ादी से पहले ही शुरुआत हो गई थी। देश जब अंग्रेजों की गुलामी में जी रहा था तब भारतीय बाजारों में अधिकतर विदेशी वस्तुएं ही मिला करती थी और जो काफी महंगी हुआ करती थी और जिन्हें केवल अंग्रेज ही खरीद पाते थे। उस दौरान भारतीय मार्केट में अंग्रेजों के द्वारा कैंडी लाई गई, लेकिन वह भी गरीबों की पहुंच से बहुत दूर थी, उसे केवल अमीर ही खरीद पाते थे। इस बात को लेकर श्री मोहनलाल दयाल काफी निराश थे। उन्हें यह बात तनिक भी पसंद न आई। उस समय मोहनलाल भारत में चल रहे स्वदेशी आंदोलन से काफी प्रभावित थे और उन्होंने इस भेदभाव को समाप्त करने के लिए स्वदेशी आंदोलन का सहारा लिया और ये निश्चय कर लिया कि वह भारत में ही कैंडी का निर्माण करेंगे। और इसलिए वह यह चाहते थे कि सिर्फ अमीर ही इस चीज़ आ, को एंजॉय ना कर पाएं, ये चीज़, ये जो कैंडीज़ हैं, जो बिस्किट हैं, ये गरीबों की पहुंच में भी हो सके, इसे गरीब भी एंजॉय कर सकें। और इस बात को निश्चय करके मोहनलाल जी जर्मनी चले गए और वहां उन्होंने कैंडी बनाना सीखा। साल उन्नीस सौ उनतीस में उन्होंने साठ हजार रुपयों में जर्मनी से कैंडी बनाने वाली एक मशीन खरीदी और उसे लेकर भारत आ गए। आज मुंबई के सबसे भीड़-भाड़ उपनगरीय इलाकों में से एक Vile Parle का उन्नीस सौ उनतीस में कोई अस्तित्व नहीं था। उस वक्त सिर्फ इरला और परला नाम के दो गांव हुआ करते थे। उसी साल चौहान परिवार ने पहली भारतीय बिस्किट कंपनी Parle की शुरुआत की। उस वक्त कंपनी की फैक्ट्री सिर्फ डेढ़ एकड़ की जगह में बनी थी और उसमें भी सिर्फ चालीस बाई साठ का एक टीन शेड हुआ करता था। उन्नीस सौ उनतीस में वह ब्रिटिश शासन के अधीन था और देश में स्वदेशी आंदोलन जोर पकड़ रहा था। मोहनलाल दयाल भारत में रेशम के व्यापारी थे, लेकिन उन्होंने स्वदेशी इच्छा के चलते भारत में कैंडी बनाने का बिजनेस शुरू किया और जर्मनी से आते ही मुंबई के विरला पार्ला क्षेत्र में उन्होंने इस कार्य के लिए एक फैक्ट्री खरीदी और कैंडी बनाने की शुरुआत कर दी। उस समय उनके पास सिर्फ बारह कर्मचारी थे, बारह एम्प्लॉइज थे और ये भी सब उन्हीं के परिवार के थे। ये बारह कर्मचारी जितने थे उनके परिवार के सदस्य थे। इन सब ने मिलकर दिन रात मेहनत की और उस पुरानी फैक्ट्री को एक नया रूप दे डाला। और सभी लोग काम में इतने व्यस्त हो गए कि भूल गए कि इस कंपनी को क्या नाम दिया जाए। उनको कंपनी का एक अच्छा नाम नहीं मिल रहा था। जहां से इस कंपनी की शुरुआत की गई, कंपनी की प्रथम बार शुरुआत मुंबई के परला में खोली गई और इसी कारण इस नाम को थोड़ा सा चेंज करते हुए इसे Parle नाम दे दिया गया। और बाद में इस फैक्ट्री में सबसे पहले ऑरेंज कैंडी बनाई गई और थोड़े ही समय में इसने भारतीय बाजार पर काबू पा लिया। भारतीय बाजारों में इसे काफी पसंद किया गया और इससे प्रेरित होकर Parle ने भारत में कई प्रकार की कैंडीज बनाई। और उस समय, ये तब की बात है जब अंग्रेज, सो कॉल्ड सोफिस्टिकेटेड पीपल, वे लोग चाय के साथ बिस्किट खाना पसंद करते थे और बिस्किट भी केवल पैसे वालों तक ही सीमित हुआ करता था। तो मोहनलाल जी के मन में विचार आया कि क्यों ना आ, अंग्रेजों द्वारा खाया जाने वाला बिस्किट हम भी ट्राई करें, क्यों ना हम भी बिस्किट बनाएं। उन्होंने प्रथम बार उन्नीस सौ उनतालीस नाइनटीन थर्टी नाइन में पहली बार शुरुआत Parle ग्लूको Parle ग्लूको जो गेहूं से बनाया गया बिस्किट था और जो काफी सस्ता था, उन्होंने बनाया और इसे भारतीय लोग भी आसानी से खरीद पाते थे, भारतीयों की पहुंच में था। और Parle ग्लूको सस्ता तो था ही, स्वाद में भी बेमिसाल था। लोगों ने इसे काफ़ी पसंद किया और बहुत ही कम समय में पार्ले ग्लूको फेमस हो गया और इतना लोकप्रिय हुआ कि न सिर्फ भारतीय लोग इसे इस्तेमाल करते थे बल्कि अंग्रेज़ भी इसके दीवाने हो गए। अंग्रेज़ भी इसे चाय के साथ उपयोग में लाने लगे। दोस्तों, मार्केट में पार्ले ग्लूको इतनी तेज़ी से लोगों को पसंद आया कि अंग्रेजी सरकार द्वारा बेचे जाने वाले सभी प्रोडक्ट जो बाकी बिस्किट थे सब फीके पड़ गए। जब वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ तब पार्ले बिस्किट दुनिया का सबसे बेहतरीन प्रोडक्ट बन चुका था। हालांकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद पार्ले ग्लूको को अपना कारोबार बंद करना पड़ा। इसके पीछे वजह यह नहीं थी कि पार्ले ग्लूको को मार्केट में भारी नुकसान उठाना पड़ा, बल्कि वजह यह थी कि भारत में वीट प्रोडक्शन में, गेहूं के उत्पादन में काफी कमी पाई गई। और साल उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत के दो हिस्से हुए, भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ, तो समस्या और भी गहरी हो गई। पार्ले को इतना ज्यादा मटेरियल नहीं मिल पा रहा था, गेहूं नहीं मिल पा रहा था कि वे इस प्रोडक्ट को आगे जारी रख सकें और इसके चलते उन्हें अपने कारोबार को पूरी तरीके से कुछ समय के लिए रोकना पड़ा। तब मार्केट में लोगों ने पार्ले ग्लूको को फिर से शुरू करने की मांग उठने लगी। लोगों ने कंपनी से इस बिस्किट को फिर से मार्केट में लाने की मांग उठाना शुरू कर दिया। कंपनी ने लोगों से वादा किया कि जैसे ही देश में हालात सुधरते हैं वे एक बार फिर से पार्ले को मार्केट में उतारेंगे। और साल उन्नीस सौ बयासी नाइनटीन एटी टू एक बार फिर पार्ले ग्लूको की शुरुआत की गई, लेकिन एक नए नाम के साथ। इसके नाम को बदल करके Parle-G कर दिया गया। पार्ले ग्लूको को नाम बदलने के पीछे एक आ, मजबूरी थी। क्यों? अब प्रश्न ये उठता है कि ग्लूको से जी में क्यों उन्होंने इस नाम को बदला? मजबूरी क्या थी? क्योंकि ग्लूको शब्द जो था ग्लूकोज से बना हुआ था और पार्ले के पास इसके कॉपीराइट्स नहीं थे। इस वजह से कोई भी कंपनी इसे आसानी से इस्तेमाल कर सकती थी। जब पार्ले ग्लूको बिस्किट बंद हुआ तब इस नाम का फायदा कई बिस्किट कंपनियों ने उठाया। सभी कंपनियां अपने प्रोडक्ट के पीछे Gluco, Gluco D, glucose D etcetera इस नाम का इस्तेमाल करने लगे। तब लोग पार्ले और अन्य कंपनियों के नाम के फेर में फंस गए। लोगों को यह समझ में नहीं आया, ग्लूको, ग्लूकोज डी, लोगों को कंफ्यूजन होने लगा। और इस वजह से साल उन्नीस सौ बयासी ने पार्ले ने फैसला किया कि अब पार्ले ग्लूको से ग्लूको नाम को हटा करके वह जी शब्द का, जी लेटर का इस्तेमाल करेंगे और बाद में जी को जीनियस भी कहा जाने लगा कि ऐसा बिस्किट जो जीनियस लोगों की पसंद है। साल उन्नीस सौ उनतालीस से पार्ले ने India में ही बिस्किट बनाकर उसे बेचना शुरू किया।
गाड़ी चल पड़ी। उन्नीस सौ अस्सी तक पार्ले ग्लूको बिस्किट के नाम से आती थी और बाद में जैसा मैंने बताया इसके नाम को बदल करके Parle-G कर दिया गया। जी माने ग्लूकोज, जो पहले हुआ करता था, लेकिन अब एक नए प्रारूप में जी बदल कर बन गया जीनियस। और इसके साथ ही पहले इसके कवर पेज पर, इसके रैपर पर, आज आप देखते हो इसके रैपर पर एक प्यारी सी बच्ची की फोटो लगी हुई है। आगे आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, हम बताएंगे आखिर ये बच्ची है कौन। पहले ये बच्ची की फोटो नहीं हुआ करती थी। पहले Parle-G के रैपर पर गायें और ग्वालन हुआ करती थी, जो मिल्क को सिग्निफाई, सिंबलाइज करता था। लेकिन अब नए प्रारूप में गायें और ग्वालन हटा दिया गया और इस प्यारी सी बच्ची से रैपर पर इस प्यारी सी बच्ची ने रिप्लेस कर दिया। और इस कंपनी की ये कुछ और नहीं था, ये सिर्फ और सिर्फ इस कंपनी की प्रमोशनल स्ट्रैटेजी थी। प्यारे दोस्तों, Parle-G के रैपर पर बनी इस बच्ची को, इस बच्ची की फोटो को लेकर हरदम चर्चा होती रहती है। कोई कहता है ये बच्ची I T industrialist Narayan Murthy की पत्नी, इन्फोसिस फाउंडेशन की चेयरपर्सन सुधा मूर्ति जी हैं, तो कोई इसे गुंजन गंडानिया नाम की महिला बताता है। हालांकि बहुत सारी चर्चाओं के बाद ये माना गया कि तस्वीर में इन दोनों, जो तस्वीर में इस बच्ची की जो फोटो है यह इन दोनों में से किसी की नहीं बल्कि नीरू देश पांडे की है। ये महिला फिलहाल नागपुर में है और लगभग पैंसठ साल की हो चुकी हैं। बताया जाता है कि नीरू के पिता ने सत्तर के दशक के आखिर में बच्ची की लगभग ऐसी ही तस्वीर खींची थी और ये फोटो इतनी अच्छी आई थी कि जो भी देखता इस फोटो की तारीफ किए बिना नहीं रहता था। रिश्तेदार, जानने वाले, बहुत सारे लोगों ने इस फोटो को अपने प्रयोग में लिया। ये फोटो वायरल हो गई, इसकी कई तमाम कॉपियां बनी और कॉपी घूमते घूमते किसी एक बाहरी शख्स के पास पहुंच गई और वह व्यक्ति Parle-G के एक अहम पद पर था और शायद वहीं से यह फोटो Parle-G के कवर पेज पर, रैपर पर आ गई। लेकिन इसमें कितनी सच्चाई है इसका फिलहाल कुछ पता नहीं। इसकी एक वजह यह भी है कि Parle-G Girl से तुलना करते हुए हमेशा सुधा मूर्ति की वर्तमान Parle-G Girl जो, इसकी एक वजह यह भी है कि Parle-G Girl से तुलना करते हुए हमेशा सुधा मूर्ति की वर्तमान तस्वीर आ, वर्तमान तस्वीर लगाई जाती है, ना कि नीरू देश पांडे की। मीडिया में कहीं भी इस महिला की तस्वीर नहीं है, हर जगह सुधा मूर्ति की ही फोटो लगी हुई है। इसकी वजह यह भी हो सकती है कि नीरू मझले शहर में रहने के कारण किसी ना किसी वजह से अपनी पहचान छिपाना चाहती हूं। इसमें कितनी सच्चाई है कोई नहीं जानता। लेकिन जब इस मामले को Parle-G से पूछा गया, जब Parle-G से सवाल किया गया कि आखिर वास्तविकता क्या है, Parle-G के रैपर पर बनी हुई ये बच्ची की तस्वीर किसकी है, तो Parle-G ने इस पर जवाब देने से साफ मना किया और यह बताने की कोशिश की यह कुछ भी नहीं, सिर्फ एक इलस्ट्रेशन है और ये किसकी प्रमोशनल स्ट्रैटेजी है और ये बच्ची सिर्फ और सिर्फ इलस्ट्रेशन है, नथिंग एल्स। इस इलस्ट्रेशन को साठ के दशक में ही मगनलाल दहिया नाम के कलाकार ने तैयार कर लिया था, लेकिन इसका इस्तेमाल अस्सी के दशक में हुआ। साल दो हज़ार तीन में Parle-G को सबसे बड़ी सफलता हासिल हुई। Parle-G दुनिया का सबसे ज्यादा बिकने वाला बिस्किट घोषित कर दिया गया और धीरे धीरे Parle-G ने एक बार फिर से भारतीय मार्केट में अपनी मजबूत पकड़ बना ली। दो हज़ार बारह में कंपनी के मुख्य अधिकारियों ने बताया कि उन्होंने केवल बिस्किट के प्रोडक्ट से पांच हज़ार करोड़ रुपए की सेल की है और सभी हैरान रह गए। उस समय Parle-G देश का एकमात्र ऐसा बिस्किट प्रोडक्ट था जिसने इतना बड़ा आंकड़ा पार किया और इतने बड़े प्रोडक्शन को किसी ने हासिल नहीं किया था। कंपनी के आंकड़ों के अनुसार Parle-G हर साल करीब चौदह हज़ार छह सौ करोड़ बिस्किट का निर्माण करती है और वो इनकी छह मिल्स में भेजती हैं। देश के अलग अलग शहरों में Parle-G की मिल्स हैं और यही कारण है आज यह कंपनी सोलह मिलियन डॉलर का रेवेन्यू कमा पाती है। आज भले ही बदलते समय में मार्केट में कई तरह के बिस्किट प्रोडक्ट्स आ गए हैं, आज हम देखते हैं मार्केट में तमाम डिफरेंट टाइप्स की बिस्किट कंपनियां, बिस्किट्स मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन आज भी Parle-G ने मार्केट में अपना वजूद कायम कर रखा है। आज भी Parle-G बच्चों से लेकर बड़ों की पसंद बना हुआ है। दोस्तों, Parle-G उस दौर में भी हिट था और आज भी उसी तरह मार्केट में अपने पांव पसारे हुआ है और ये इस बात से यह साबित होता है कि लोग आज भी पार्ले बिस्किट से उतना ही प्यार करते हैं। Parle-G के ट्रांसफॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो आजकल आप देखते होंगे कि मार्केट में Parle-G गोल्ड के नाम से भी बिस्किट मार्केट में उतारा गया है। ये भी इस कंपनी की एक प्रमोशनल स्ट्रैटेजी है और लोगों ने इसे भी अपना भरपूर प्यार दिया है, लोगों ने इसे भी काफ़ी पसंद किया है। सो प्यारे दोस्तों, आशा करता हूं कि Parle-G से रिलेटेड आज मैंने जो भी इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको दी ये आपको पसंद आई होंगी और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please share, subscribe and comment. See you soon in my next videos. Till then, goodbye, thank you so much.